ज्ञान की बारिश से आया सबको भिगोने।
ऐसे ही मेघ कुमार का वर्णन था। राजा श्रेणी का पुत्र मेघ कुमार भगवान के चरणों में दीक्षित तो हो जाता है। अब जब दीक्षा होने के बाद जो बड़े हैं उनको पहले स्थान मिलेगा, छोटे को बाद में मिलेगा। अब वहाँ तो भिक्षु थे, एक ही छत के नीचे सोना पड़ता है, पहले बड़े फिर छोटे फिर छोटे फिर छोटे। तो मेघ कुमार का वर्णन लास्ट में आया सोने का, और संस्तारक जो घास फूस का बिछौना होता वही मिलता है, मखमल के गद्दे तो मिलते नहीं। तो जैसे ही वो लास्ट में स्थान था और बड़े मुनि जो बड़े थे वो रात को शंका के लिए विशेष कार्य की जाना पड़ता तो उसको लांग के जाते, उसको ठोकर लगी तो बड़े दुखी हो गया। कहते ये कैसे लोग हैं, मैं पहले तो राजकुमार था, मेरी बड़ी प्रशंसा करते थे, मैं मैं कहते थे, अब मुझे ठोकर लगा के जाते, घबरा गया, विचलित हो गया और निश्चय कर लिया कि मैं तो दीक्षा नहीं लूँगा, मैं तो घर जाऊँगा। और सुबह होते ही भगवान के चरणों में आया, प्रभो भगवान तो भगवान थे, केवल ज्ञानी थे, जानते थे। कहने लगे मेघ, रात को ये विचार आया कि मैं धन जाना है, ये घटना सत्य है ना, क्यों जाना चाहता है? अब भगवान ने याद कराया, मेघ तू याद कर, जब तू हाथी के रूप में था, 500 हाथियों का युद्धपति था, जंगल में आग लग गई और बहुत नुकसान हो गया, फिर तुमने चार कोस की जगह बनाई, सारे जानवरों को वहाँ बुलाया और तू सुरक्षित बैठा। जंगल में आग लग जाती है, एक खरगोश, छोटा सा खरगोश, कोई जगह नहीं मिली, वो आके बैठ गया और तूने जैसे पाम नीचे रखने लगा तो देखा कोमल सी जगह, पाम ऊपर रखा। ढाई दिन तक, तीन दिन तक वो आग जली और तेरी इतनी करुणा थी कि वो ऊपर रखा। और जैसे ही आग चली गई, सब पशु पक्षी चले गए अपने अपने जगह पर, और जैसे तूने पाम नीचे रखा धड़ाम से गिर गया और तेरी मौत होगी। तो राजकुमार बना मेघ, एक जीव की रक्षा के कारण अब तू घर जाना चाहता है। ऐसे भगवान थे। भगवान ने कहा तो याद आ गई। दोबारा भगवान के चरणों में, भगवान मेरी बहुत बड़ी भूल है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए। तो ऐसे शास्त्र में बहुत से एग्जाम्पल हैं जो आपको बहुत बहुत उच्च कोटि का उठा सकते हैं।
तो जैसे ही उसने कहा, जाति समण ज्ञान द्वारा भगवान ने मेघ मुनि को कि याद कर मेघ अपने पुराने भाव को, जैसे भगवान ने कहा, भगवान की वाणी तो ऐसी कुछ कोटि याद आ गया, जाति समण ज्ञान हो गया, ओहो मैं आती था, मैंने रक्षा करी थी, अब मैं घबरा गया, संयम में स्थिर हो गया। तो कई बार ऐसी परिस्थिति आती है, मेरे जीवन में भी आ सकती है, आपके जीवन में भी आ सकती है, घबराना नहीं। और कोई ऐसा स्थिति आ जाए उसको स्थिर कैसे करना है? किसी व्यक्ति को स्थिर कर दिया आपने तो बहुत बहुत बड़ी कर्मों की नजरा होती है। किसी को डिगाना मत कि आजकल तो साधु बना ऐसा ही होता है, पाला ही नहीं जाता, सब साधु ऐसे ही है। निंदा मत करना भाई, हजारों साधु हैं, उच्च कोटि के भी साधु हैं, तपस्वी हैं, ज्ञानी हैं, ध्यानी हैं, होंगे सौ पचास साधु ऐसे भी हो सकते हैं हजारों साधुओं में। तो किसी की निंदा मत करना और किसी को कहना मत, ये बहुत बड़ी बात है। एक शैलक मुनि का वर्णन आता है, 500 मंत्रियों के साथ दीक्षित ले ली, 500 मंत्री की, और मुनि बन गया, पित्त ज्वर का प्रकोप हो गया। शैलकपुर में पधारे, उसके पुत्र मंडुक ने उसका उपचार किया। अब उपचार किया तो राजसी भोग भोगने से प्रमादी हो गया। प्रमादी हो गया, जब राशि भोग खाते हैं तो कहते हैं बस आराम की जिंदगी जियो। तो बाकी चार सौ निन्यानवे तो बिहार कर गए। पंथक मुनि सेवा में रहा, उनका जो एक संत था। चतुर्मास पूर्ण होने जा रहा था, चतुर्मासिक आराधना करने हेतु जब चरणों में आया प्रतिक्रमण करने के लिए, तो पंथक मुनि ने उसको वंदना की। तो जैसे वंदना की तो वो काम पे कि मुझे किसने लाया, मुझे मेरी नींद खराब कर दी। पंथक ने कहा मैं क्षमा माँगता हूँ, प्रतिक्रमण का समय हो गया है, आप जागो, मैं आज्ञा लेने आया है, वंदना करने आया है। जागा, धिक्कार है मुझे, मुझे प्रतिक्रमण भी मैंने नहीं किया, मैं इतना राशि ठाट बाट में पड़ गया। तो उसके बाद में क्या हुआ, अगले दिन वो विहार करके पुंडरीक गिरि से हो गए और वहाँ से मुक्ति हो गई। तो कई बार ऐसी भी परिस्थिति आती है, शैलक मुनि राज ठाट बाट में पड़े, पुंडरीक पुंडरीक का वर्णन जैसे आता है ऐसे इनका भी आता है। जम्बू स्वामी का पूर्व भाव, नागला ब्राह्मणी ने संयम से पतित होते हुए भावदेव मुनि, तो जम्बू स्वामी का पूर्व भाव भावदेव मुनि अपने पूर्व पति को स्थिर किया था। एक जन्म की यात्रा नहीं, कितने कितने जन्मों में जम्बू स्वामी कैसे जम्बू स्वामी बने। पहले भाव में नागला ब्राह्मणी थी, उसके पति थे भावदेव, और मुनि बन गए, पर पत्नी ने उसको स्थिर किया। कहा, बच्चे ने कहा, माँ मैंने पूरी खीर खा ली।
थोड़ी सी बच्ची थी तो मक्खी गिर गई, माँ मैंने भी खा ली, वमन हो गया, मैंने वमन भी खा लिया। माँ ने कहा बेटे शाबाश शाबाश। मुनि ने कहा तुम कैसी माँ हो, बच्ची ने वमन की खीर खा ली, मक्खी गिरी खा ली, और तुम कैसी माँ हो। नागला ने कहा आप भी तो वमन की हुई को पुनः ग्रहण करने की इच्छा करते हो, मैं वमन की हुई हूँ, मुझको तुम ग्रहण करना चाहते हो। यह सुनकर मुनि सावधान हो गए, सजग हो गए, संयम में दृढ़ हो गए। ऐसा अवसर आता है जम्बू कुमार का पूर्व भव भावदेव मुनि नागला ब्राह्मणी ने उनको स्थिर किया था। अर्निक मुनि दत्त पिता माता भद्रा और पड़ोसी के यहाँ की ऐसी घटना घटी, व्यक्ति चला गया तो पिता को वैराग्य आ गया कि कभी भी घटना घट सकती है, संसार चला जाता है, मैं दीक्षा ले लेना चाहता हूँ। पिता ने अपनी पत्नी माता भद्रा को कहा, भद्रा बहुत समझदार थी, कहने लगी मैं भी दीक्षा ले लेती हूँ। फिर उनका बेटा था आठ वर्ष का, तो कहे बेटे का क्या करें, आठ वर्ष का बेटा है, चलो उसको भी साथ ले चलते हैं, जैसे मंदिर मार्गियों को छोटी आठ आठ साल की दीक्षा दे देती। तो दत्त पिता भद्रा माता ने और अर्णक आठ वर्ष का बच्चा उन्होंने दीक्षा ले ली। दीक्षा लेने के बाद भद्रा साधुओं के पास चली गई, पिता साधुओं के पास चला गया दत्त, और पिता के पास आ गया। और पिता की ममता थी, बेटा छोटा है अभी आठ साल का, और उनको गोचरी की जाने देता नहीं था, खुद गोचरी लाता था, सेवा कर, छोटा बच्चा प्रेम होता है बेटे का, मोह होता है या प्रेम समझो। तो तीनों दीक्षा ली। अब समय आया, उसके पिता संसार छोड़ के चले गए, अब बेटा अकेला रह गया, छोटा बेटा बड़ा हो गया, थोड़ा बड़ा हो गया, ये जवान ही था। अब साथी मुनियों ने कहा कि तुम गोचरी लाओ, तुम जाते नहीं तुम, अब कभी गोचरी लेने गया ही नहीं, पहली बार गया। गर्मी का मौसम, भयंकर गर्मी, सूरज की आग, धरती तवे की तरह तप रही है, सूरज आग बरसा रहा है, नंगे पांव गया, जाते जाते वो कभी गया ही नहीं था, पांव झुलस गए और किसी वृक्ष के नीचे खड़ा होकर आराम करने लगा कि मैं क्या करूं। उधर से किसी युवती का, नगर वधू का एक बहुत बड़ी कोठी थी, उसने उसको देखा कि लड़का तो बहुत सुंदर है, ये क्यों ना मेरे पास आ जाए, हम भोग भोगेंगे। उसने अपनी दासी को कह के बुलाया कि हम भिक्षा देंगे तुझे, तो आ जा। चला गया भिक्षा लेने के लिए। भिक्षा लेने के लिए गया तो उस युवती ने कहा कि तुम जवानी की उम्र में कहाँ जा रहा है, भोग भोग हो, यहाँ रहो, ऐश करो। अब उसके बहकावे में आ गया, बहकावे में आ गया और वो वहाँ रहने लग गया। संयम छोड़ दिया उसने, छोड़ दिया संयम। उनकी माँ जो अर्ण की माँ थी भद्रा, वो साध्वी बन गई थी। पता चला कि बेटा कहीं भिक्षा लेने के गया था, वापस लौटा ही नहीं। चारों ओर प्रयास किया, अब कहाँ लौटे, वो तो महलों में आराम करने लग गया, भोगों की जिंदगी जीने लग गया, कि बाहर गया ही नहीं, किसी ने बताया ही नहीं। चारों ओर से आवाजें आती, माँ तो माँ होती, माँ की ममता होती है कि मेरे साथ दीक्षा ली थी। अब वो साधुओं को कहती है कि जब तक मेरा बेटा साधु बना हुआ नहीं आता, वो गली गली में जाती है, अर्णक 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 पुकारती है, मेरे बेटे कहाँ गया, कहाँ गया बेटे, कहाँ गया। माँ की पुकार को सुनते सुनते माँ अचानक उसी वृक्ष के नीचे आके पुकारती है, अर्णक ऊपर। वो भोग भोग रहा था, छोड़ रहा था, उसको आवाज सुनाई दी कि ये आवाज तो मेरी माँ की है। सीढ़ियों से नीचे आ गया, माँ के चरणों में गिर गया। माँ मैंने बहुत भूल कर दी, माँ मैं लायक नहीं। जब माँ ने देखा तू मेरा बेटा, माँ ने कहा बेटे तूने क्या कर दिया, तू संयम छोड़ दिया, भोगों में आ गया। वो संस्कारी पुत्र था, भोग भोगे थे। आप कहते हैं कि माँ को वचन दिया, माँ अब मैं दीक्षा लूंगा, दोबारा दीक्षा लूंगा, मैं नहीं संसार में। छोड़ दिया उस युवती को। जब आदमी की भीतर वैराग्य पक्का होता है फिर वो परवाह नहीं करता। जब पक्का वैराग्य हो जाए, ना पति ना पत्नी ना बेटा ना माँ, कुछ नहीं होता, निकल जाता है आदमी तो चला जाता है। जब माँ की पुकार आई, माँ ने देखा कि बेटा तो भ्रष्ट हो गया है, उस चला गया है, वो सीधा, दो कथाएं आती हैं, एक तो वो दीक्षा ले लेता है और पश्चाताप करके देव बनता है, फिर महाविदेह क्षेत्र में मुक्ति प्राप्त। ऐसा एक कथा आती है कि उसको इतना पश्चाताप हुआ कि मैंने माँ की आज्ञा मानी नहीं, कहते शिलापट पड़ा था, संथारा कर लिया, क्या देह का भरोसा, संथारा कर लिया और अपने जीवन का अंत कर दिया।
ऐसे अरण्यक मुनि का वर्णन भी हमारे यहाँ आती है। बहुत से उदाहरण हमारे जीवन में आते हैं। एक और बात कह के मैं पूरा करना चाहता हूँ। कोशा वेश्या ने स्थूली भद्र, जो स्थूली भद्र कोशिया वेश्या के पास बारह वर्ष रहा था, आचार्य ने प्रशंसा की थी। चार शिष्य थे, एक सिंह की गुफा पर बैठा, एक सर्प के द्वार पर बैठा, एक कुएं के किनारे पर बैठा, एक कोशा सुंदरी नगर वधु के पास चतुर्मास किया। जब चारों चतुर्मास करके आए तो आचार्य ने धन्यवाद दिया स्थूली भद्र को। धन्य है स्थूली भद्र जो कोशा को बदल दिया। तो तीनों मुनियों ने कहा कि हम सिंह के द्वार पर बैठे थे, आचार्य ने हमारी प्रशंसा नहीं की। मैं सर्प के द्वार पर बैठा था, मैं कुएं के किनारे पर बैठा था, मौत सामने खड़ी थी। तो आचार्य ने किसकी प्रशंसा की, अनुमोदना की? धन्य है स्थूली भद्र। और कोशा ने बहुत उपाय ढूंढे, पर उसका मन मेरू की तरह डर था और कोशिया को बदल दिया उसने, वो एक श्राविका बन गई। एक स्थूली भद्र का गुरु भाई, उसको पता लगा कि मैं भी जाता हूँ कोशा वेश्या के पास। जैसे गुरु भाई गया, कोशा के को देख करके वो मोहित हो गया और वहां जाकर के वो से प्रार्थना करने लगा। अब कोशा ने उसकी परीक्षा ली, अच्छा तू मुझे चाहता है ना, ऐसा कर एक लाख स्वर्ण मुद्रा ला के दे। कि तेरे पास नहीं है ना, कहते भिक्षु मेरे पास कहाँ है। ऐसा कर, नेपाल देश का राजा रतन कंबल देता है, जो पहले पहुंच जाता है उसको रतन कंबल मिलता है। तू जा, रतन कंबल एक लाख मुद्रा का होता है, मुझे जरूरत है वो ला, फिर मैं तेरी बात सुनूंगी। अब वो भिक्षु चला जाता है। जब किसी की प्यास होती है या जिसको पाने की इच्छा होती है, वो रतन कंबल लेने के लिए राजा के पास पहुंचता है। राजा को अनुनय विनय, राजा को दया आ जाती है, एक रतन कंबल दे दिया। रास्ते में आया, चोर मिल गए, चोरों ने रतन कंबल चुरा लिया। फिर राजा के पास दोबारा जाता है, राजा को फिर दया करता है, फिर वो रतन कंबल लेके आता है। फिर चोर आ जाते हैं, कहते मैं तो भिक्षु हूँ, छुपा के किसी तरीके से वो कोशा के पास पहुंच जाता है और रतन कंबल देता है। कोशा ने रतन कंबल को देखा तो कंबल को पकड़ के टुकड़े करके पांव पूछा और गंदी नाली में फेंक दिया। उसने कहा तुमने ये क्या किया? आपने मुझे कहा रतन कंबल लाने के लिए, तो मैं रतन कंबल लेके आया, एक लाख स्वर्ण मुद्रा का मैंने दोष लगा दिया, तूने उसकी मेहनत नहीं समझी, तूने उसको फेंक दिया वहां। उषा नगर वधु ने कहती है कि जिन विषय भोगों को विष समझ करके तूने ठुकरा दिया था, अब पुनः उसी राह पर चलना चाहते हो, वमन की ओर चलना चाहते हो, इसलिए मैंने आपको भेजा था। सर कंबल तो कुछ भी नहीं मेरे लिए। उसको समझ में आ गया। अब कोशा वेश्या ने, जो स्थूली भद्री ने उसको स्थिर किया था, उस गुरु भाई को जा करके स्थिर किया। आचार्य के पास गए, आलोचना की, प्रभु, कई बार भूल हो जाए तो घबराना मत। In to is human to forget divine. इंसान गलतियों का पुतला है, भूल भी हो जाती है। उस समय क्या बोलते, आलोचना करो। जो आपके भीतर कितना बड़े से बड़ा पाप, वासना भी आ गई, व्यभिचार का सेवन भी आ गया, कितनी गलती बड़ी से बड़ी कर ली, तो उस समय क्या करो, आलोचना करो जीवन की। जितनी आलोचना कर लोगे हल्के हो जाओगे। तो गुरु के पास गया, आलोचना की, दोबारा उसने दीक्षा ली। ऐसे उदाहरण हमारे जैन आगम में भरे पड़े हैं। ये छठा था स्थिरीकरण। आप सातवां और आठवां दो कल चर्चा करेंगे।
प्यारी गुरुवाणी है, बड़ी ही सुहानी है।
नमो अरिहंतानंग नमो सिद्धानंग नमो आर्यनंग नमो जैनंग नमो लोय सब सावनंग धम्मो मंगल मुखी ठमा हिंसा संयमो तपो देवावित्तंग नमं संति जस धम्म श्यामनो श्री चत्तारी मंगलम अरहंता मंगलम सिद्धा मंगलम साहु मंगलम केवली पाणत्तो धम्मो मंगलम चत्तारी लोगुत्तमा अरहंता लोगुत्तमा सिद्धा लोगुत्तमा साहु लोगुत्तमा केवली पाणत्तो धम्मो लोगुत्तमा चत्तारी शरणं पवज्जामि अरहंते शरणं पवज्जामि सिद्धे शरणं पवज्जामि साहु शरणं पवज्जामि केवली पणत्तं धम्मं शरणं पवज्जामि। चारे शरण।